पीने की पानी की किल्लक जेल रही है इस पर सरपंच असलम कोहली के मुताबिक चार साल पहले एमेले पंच से एक वाटर टैंक बनाया गया था जिसकी लागर दस लाक रुपए थी पी-चे विभाग में 50 पाइट्स भी दिये लेकिन आज तक उन पाइट्स को जोड़ा नहीं गया और इस टैंक में गंदगी कामबार लगा हुआ है उनके मताबिक कई बार उन्होंने विभाग से गुहार भी लगा लेकिन किसी ने उनकी सुद नहीं ली पाइट्स को लोग अपने घर बनाने में इस्तमाल कर रहे हैं अब से पहले तो मैं 4TV चैनल का शुक्रिया दा करता हूँ कि जो इतने दूर से चलके हमारी खबर लेने के लिए आए हैं लिएसे यूँ कहेंगे कि इस महला में ये बहुत बड़ा महला है इसमें टंपरेरी पानी एक आ रहा था लिफ्ट का जो इनको पूरा नहीं होता था जो यहां इनको मैसरी नहीं होता था जब इनकी ये प्राबलम देखी तो सिटिंग अमेले ने इनके लिए दस लाक रुपया रखा टैंक बना के दिया कुदरती चुश्मा था और डपार्टमेंट ने पाइपें हाईल की ये लगबग पांच साल से वो टैंक भी जूंका तूंपड़ा है और पाइपें भी यह हमां एक आदमी के गार में रखी गई हैं जिनका मिश यूज होता है लेकर इनों ने बार-बार तासीर इंतजामिया से डिस्ट्रिक इंतजामिया से गहूर लगाई कि कि हमें पानी मैसर कर स्बाइजाए लेकर बद्किस्मत ही इनके इस पानी पर कोई ध्यान नहीं दिया औ हमारे मैकमे के बंदे कोई हमारे गाउं के बंदे के हमारे माले का चार सो तीन सो आदमी है हम सब गए हैं कोई आने वाला नहीं है हमारे माले में ना जाता है सब फ्राड का मैकमा बनाया हुआ है गौर्मिट कहती है का हमने इसके एक कलास बना दिया हिंदुस्तान को लेकन मैं मोधी साब से ये गजारिश करता हूँ कि हमारे महले में आएं हमारे गउं में आएं आगे देखें हमारी क्या हालत है ना हमें पानी में पीने के लिए मिलता है आरे पास कोई इंतिजाम नहीं है ना गॉर्मिट का कोई बंदा यहां आता है ना कोई इंतिजमिया आता है जिसके पास जाते हैं वो बैठ की बात करके हमको बगा देते हैं बेज देते हैं आज नहीं कल आएंगे कल नहीं तो परसू आएंगे आज बारिश होगी आज गाड़ी नहीं है